गुड मॉर्निक स्टूडेंट ट्रॉट्स का दा नेक्स्ट टॉपिक डट मिंट एक कंडेक्टिंग पाथ तो प्रीवेस लेक्षिर में हमने कहा था डेबलेप्मेंट ऑफ लाइटिंग बॉल्ट तो हमने चार्ज ऑफ क्लाउड कर लिया था एलेक्टिक फिल्ड ओफ जा जाएगा नेग्टिव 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 चार्ज जाएगा और यह जो हमारे जो अर्थ सर्फिस होता है यह हमारे जो अर्थ सर्फिस है ठीक है उस पर जितने मीं चीजे प्रेजिंट उन्स पर क्या आयता है बाट आए वहां पर negatively चार्ज और surface of earth पर positively चार्ज क्रेट होना मतलब create नहीं होना शुरू होता है पहले से ठीक है जिसकर कि क्या होता है बटा electric field create होना शुरू हो ता आपको पता ना electric field तबी create होगा जब दो opposite charge present हो ठीक है एक प्रेजेंट होता है यहाँ पे एक प्रेजेंट होता है यहाँ पे जिससे क्या होता है इंग दोनों के बीख में इलेक्ट्रिक फिल्ड क्रेट होना शुरू हो जाता है और क्या होता है बटा टाइम के साथ क्या होता है जैसे जैसे चार्ज बढ़ते जाते हैं इलेक्ट्र तो बेटा टाइम के साथ वो इतना ज़्यादा स्ट्रॉंग हो जाता है कि देखो अब इस कलाउड और यह सर्फेस बार्थ के बीच में क्या है एर बीच में तो वो क्या करता है एर को भी ऐज ए एर को भी पाइज ऑफर एल्क्टल कंड़ुक्टर यूज करने लगता है ईल्क्रिकल कंड़ुक्टर वह मटिण mutually paling होते है प्लेट जिनमें मेंसे करेंट पास होने लग पढ़ता है ठीक है तो यह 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 यहայ veo किण के बीच के electrical conductor में convert कर जा ताकि जब भी ठंडर क्रेट हो तो मतलब उसमें से एर में से पास हो सके ठीक है बैटर electron flow from the bottom of cloud to the earth huge quantity and a very high speed creating a lightning stroke तो इसमें क्या होता बैटर जब काफी ज़्याज चार्ज क्रेट हो जाता है time के साथ तो क्या होता है electron flow करना शुरू हो जाता मतलब electron flow करना कहां से यह देखो यहां से मतलब कि यह bottom of the cloud से surface of the earth के तरफ यहां से electron flow होना शुरू हो जाता है ठीक है use quantity and the very high speed creating a lightning stroke ठीक है thus we may say that the lightning is a amphoteric discharge of electrical ठीक है बैटर तो इसमें क्या बोल रहे हैं कि lightning क्या होता है amphoteric discharge होता है किसका electricity data typically occur during thunderstorm तो इसमें क्या होता है ठीक है typically क्या हमें मिलता है thunderstorm मतलब की देखो बेटा यह जो explanation है उपर उस explanation को बिल्कुल छोटा सा करके एक line में मतलब यहां पर नीचे बताया गया ठीक है तो आप इसको ऐसे ही learn कर सकते हों ठीक है अगर किसी को ना पता लगए इसमें से कोई तो आप मुझे lecture में हो सकते हो ओके next time the cause of thunder thunder होता क्यों हो इसका क्या reason unlike the Norse man बेटा क्या बोलते है कि हमें बेटा पता है कि thunder क्या होता है we awarded the thunder is an after effect of lightning thunder क्या होता है कि lightning के बाद का effect होता है ठीक है बेटा पहले lightning होता है फिर thunder होता है ठीक है thunder is the after effect of lightning when a lightning bolt travel through air मैंने जैसे आपको बोला था ना कि देखो यहां से यह air में travel करता है अर्थ के दरब आपको पता ना क्यों travel करता है reason मैंने यहां बता दिया है जब भी lightning bolt travel करता है एर में ठीक है and electron flow take place तो जब भी lightning bolt bolt travel करता है एर में तो electron का flow होने लग पड़ता है कहां से कहां bottom of the cloud से surface of earth के तरफ ठीक है this electron flow through the air leaves behind its little hollow charge in the air अब देखो बिटा आपने देखा होगा जब भी देखो बिटा में रीजन मैंने आपको बता दिया कि यह थन्ट मतलब कि जो वो lightning produce होती है क्यों produce होती है वो मैंने आपको बता दिया ठीक आपने देखा होगा जब भी बिजली चमकती है हम हिंदी में बिजली चमकना कहते हैं और English में lightning कहते हैं जब सा lightning होता है तो आपने देखा होगा कि पीछे एक लाइन सी छोड़ की जाती है मतलब कि जब भी लाइटनिंग होगा आप देखोगे स्पार्क सा पडियूस होता है ठीक है तो यह उसी के अब देखो बेटा मैं आपको इसका सिंपल मिनिंग यहां समझा देखो जैसे ही मतलब के बोटम सर्फेस के तरफ इलेक्ट्रन फ्लो होना शुरू होगा तो इसमें क्या होगा अब देखो आप अब देखते हो नहीं जब भी lightning होती है है ऐसे मतलब की लाइन सी बनती है वह भी काफी लाइट सी लाइन बनती है हमें दूर से दिख जाता है कि वहां पर lightning हो रही है ठीक है फिर क्या होता है मालों कि यह lightning हुई अब यह नहीं होता है लाइटनिंग हुई तो एक घंटे तक यह लाइन दिखती रहती जैसे अधरिक का कुपाय कर लता है एकुइन होता है इодas conscious makesि आइचसे मटलब होता है एक चैनल साथ बनाता है जब होता है तो वह क्या करता है था में सी बनता है देख्व बताकर की हमारे और जो रवह काफी ज़्यादा प्रेशर क्रेट करता है यह सब चीज आपने सुना होगा ना इसका सबसे एजी एक्जामपल है पानी में पानी में बलून को डालो मतलब पहले बलून में हवा पर पानी डालो आप देखना बलून अंदर नहीं जाएगा विकोज क्या होता है कि प्रेशर डिफरेंस काफी लाइटनिंग एक कुछ सेकंड के लिए होता है ठीक है उसके बाद द्वारा नॉर्मल हो जता सब कुछ और याद रखना बेटा जब भी मलब की लाइटनिंग पर्डियूस होगे उसके कुछ देर बाद कुछ सेकंड बाद क्या होते हमें काफी जोर से साउंड भी सुनाई देता है ठीक है the clap of thunder is hard a little after we see lightning हम लाइटनिंग होने के बाद हम आवाज सुनना शुरू करते हैं this is because the speed of sound क्या होता speed of sound होता बटा 332 meter per second याद रखना speed of sound यह आपने learn करना है speed of sound कितना होता एक मीटर में 332 meter per second एक मीटर में 332 meter स्वरी एक साकेंड में 332 meter distance travel करता साउंड याद रखना is much less as compared to speed of light अब देखो खुद देखो बैटा speed of light कितना था तीन के बाद 8-0 ठीक है बैटा और यह देखो साउंड कितना होता है देखो अब सीजी सी बात आप ऐसे समझ सकते हो कि यह कार है और यह सैकल है ठीक है कार के speed कितनी होते हंड़ेट प्लस होते हो इसकी speed कितनी होगे 20 होगी तो पहले कौन पहुंचेगा लाइट यह यह पहुंचेगा नहीं तो इसी तरह पहले बैटा नॉर्मल सा मानने को आया गया कि बेटन नॉर्मल से बात है कि लाइटनिंग होने के जितने सेकेंड बाद आपको आवाज आए लाइटनिंग उतना ही दूर आपसे हुआ ठीक है यह हम मानते है कि लाइटनिंग होने के जितने सेकेंड बाद हमें आवाज आता है लाइटनि दा लाइटनिग वॉल्ट से फालन समवेर नेर फिटेव और याद रखना अगर आप अवाद सुनते हो तंडर की अगर आप सुनते मतलब यह ओता है कहीं आसपास क्या हुआ कि लाइटनींंग गिरी हैं ठीक? है लाइटनींग गिरी है हम कहते हैं न बिजली गिरी है बिजली गिरी उसे बोलता है ठीक है तो फ़ांड दा एक्जाक्तली हाव फार अवे फ्रम लाइटनींः बोल तो पया just कि अप एक सिस्टम और है कि जैसे मैंने बोला था ना कि आप लाइटनिंग होने के बाद आप देखो कितने सकंड बाद आपको आवाज होती तो इसमें देखो दूर लाइटनिंग होई है दिस टाइम दिस टाइम भी एक सेकेंड दन दा फोलो दा गिवन फॉर्मुला ओप दिस्टंस अब देखो इसमें एक फॉर्मुला दिया गया है इसमें एक फॉर्मुला दिया गया वह निकान लेगे अब देखो मालो अपने डिस्टंस निकान ले एक्स क्या है बेटा टाइम है कितना सेकेंड एक्स क्या है टाइम है कितना सेकेंड है ठीक है बेटा एक्स को आपने क्या करना फाइप से मल्टिप्लाइप फाइप से डिवाइड करना है जितना भी एक्स की वेली उसको फाइप से डिवाइड कर दोगे ठीक है कलेर है जितना अभी सेकेंड आएगा उसको 5 से डिवाइड कर तो जो अंसर है आपका वह आगया डिस्टन्स एक्स के मान लो 5 सेकेंड है ठीक है डिस्टन्स के बिटा एक माइल है तो आपने देखो क्या करना है जी देखो एक माइल वी ठीक है ठीक है पॉस्ट यू आर स्टेंडिग इन डा पन और रहुड और हैड इसपुले hair standing to the end you your skin tingling lightning is about strike very near याद रखना बेटा यह भी एक simple सा मैं बता आता हूँ कि अगर आप कभी भी मतलब कि बारीश ओरी और बाहर खड़े और आपका hair मतलब कि जो आपके सिर के बाल है अगर आपको लग रहे हैं कि यह वो खड़े हो रहे हैं बिना मेहनत किये वो खड़े हो रहे हैं तो आपके जो हाथ में चोड़े-चोड़े बाल होता है वो खड़े हो रहे हैं बिना मेहनत के वो खड़े हो रहे हैं तो आप इतना समदलो कि lightning भी बिल्कुल आपके आसपास होने बाला है तो ऐसे में बेटा फटा फट अगर ऐसा कभी भी life में फूरों फॉझ बिया है औप देखो आसपास कोई घर zaकий बैट जाके पैंडुल धी कोस्यों घोऍकित कई निट्निंग होनेुगर प्यूंद में दले ने जो लेंडिक उसे खेजरे खितम हो जाओ ठीक है फ्रिक्वेंशल फ्लाइटनींग ओंद आना अन एंवर इन लैटनिंग्य डात अबाइट आई फ्लाइट अजले अवरी सेकंट टीक है क्या बोल रहा है अबिश लाइटनिंग्य डा अर्थ अबाऊ 100 ताम्स अबिसेकंट फॉर पॉर्ड व्या कि अब देखो बेटा है देखो बेटा यहां क्या बोल रहा है कि every second 100 times of lightning गिरती रहती है ठीक आप यह मत सौचो कि अभी रात निया तो lightning नियो ठीक है और किसी जगह तो रहत होगी न और हो सकता है कि जो इन not prevent the lightning from striking हम कभी भी lightning को strike करने से नहीं रोक सकते हैं we cannot even alter its direction ना हम इसका direction बदल सकते हैं we can only take the falling precaution to ensuring the safety of a tall building मतलब देखो बेटा ना तो आप lightning को गिरने से रोक सकते हो ना तो lightning का आप जगा चेंज कर सकते हो ठीक है तो इसके लिए आप सिर्फ एक चीज कर सकते को precautions ले सकते हो अपने आपको बचा सकते हो तो आपने एक चीज देखा होगा कि lightning roads आपने चीज देखा होगा आप आसपास आगर आपके मुआल ठावर उसके उपर देखना एक मतलब मतलब की roads ही होगी तरशूल देखा ना आपने तरशूल शिपजी का तरशूल उसी टाइप का रोड सा होगा यह तो वो क्या होता बेटा अगर कभी भी इन ऐसी ना चीज पर और रोड एक वाइर से कनेक्ट होता है ठीक है अपने कभी भी देखा होगा कि अगर सबसे उपर रोड होगा और रोड के साथ एक मेटल के स्ट्रिप मतलब की वायर होती है और वायर को सिधा ही अर्थ के अंदर डाला होता है ठीक है इन फूचर कभी भी लाइटनिंग गिरीगे तो उस रोड पर गिरती रोड से होते वह वायर से होते वह अर्थ में चल जाता और उस प्लेस को उस घर को या उस मतलब बि अर्थ के अंदर आठ से दस अंदर मीटर अंदर उन्होंने डिग किया होता है ठीक है वी नो डैड ता मैटल और अल्मूनियम इस एन एक्स्टरनल गूड कंड़क्टर ओप लेक्सिटी ठीक है इन अधर वर्ड यह हमें पता है कि मैटल और है यह मंढें पता है बेटा कि कॉपार औररमोनियम के एक्सटरनल को गुड कंडेक्टर आ capri और इन और वर अगरम दो धूर तो दह एल्डिकर रिजिस्टंस और को पर और एल्मोनियम इस वेरी लो ठीक है एलेक्टिकल रजिस्टेंस वर्ड का मतलब होता है बेटा आप्स्ट्रेक्शन टू फ्लो अफ करेंट मरलब करेंट को फ्लो करने से रोकना और एल्मोनियम और कोपर में ये बहुत ज्यादा कम होता है दस दा थांक यू फर तोड़े